नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के क्लास में। दोस्तों आज के क्लास में हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है Social Wellbeing और quality of life के बारे में। नाउ इन टर्म्स को ध्यान से देखिएगा, Social Wellbeing बोले तो सोशल मतलब सोसाइटी में आपके क्या-क्या ऐसे पैरामीटर्स हैं जिससे आप खुश हो, राइट। और ओवरऑल Social Wellbeing अगर कोई भी रीजन में है, that is कोई भी सोसाइटी के लोग अगर खुश है तो ऑब्वियस सा बात है दैट उनका quality of life भी जो है वो भी बढ़िया होगा। तो चलो ये क्या है एक एक करके डिस्कस करते हैं, राइट। नाउ आप सोचिएगा दैट यार ये तो ह्यूमनिस्टिक काफी ज्यादा you know, अ, अजीब टाइप का सब, मतलब ये geography से रिलेटेड तो नहीं लग रहा है भाई। जी हाँ, एब्सोल्युटली, आप population geography का ये क्लियर सा क्लियर ये टॉपिक लिखा हुआ है, social wellbeing and quality of life, right. मैंने तो नहीं दिया ना, UPSC वालों ने घुसा है, राइट। तो हमें तो ये सब पढ़ना ही पड़ेगा। नाउ इसमें पढ़ना पड़ेगा, बट साथ ही साथ उसको हम लोग एक रीजनल एंगल से पढ़ने की कोशिश करेंगे, राइट, जिससे ज्योग्राफिकल टच प्रॉपरली आ सके, राइट। चलो, और ऑफकोर्स इसका हम लोग जो देखेंगे ना डेटा सब कुछ देखेंगे, that datas, कुछ कुछ डेटाज को चर्चा करेंगे, सुसाइडल डेटाज के बारे में चर्चा करेंगे, चर्चा करेंगे वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के बारे में। तो अगेन तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, राइट। तो चलो शुरुआत करते हैं social wellbeing and quality of life. सबसे पहले देख लेते हैं social wellbeing. Now social wellbeing मतलब कोई भी सोसाइटी में अगर wellbeing पैरामीटर्स काफी ज्यादा अच्छे हो लोगों के, that is wellbeing कैसे होगा, लोग खुश कैसे होंगे, या तो you know लोग ऑलमोस्ट ऑन एन एवरेज और होलिस्टिक वे में लोग खुश हैं, सबसे पहली बात। अच्छा, खुश तभी होंगे ना जब उनका सेहत अच्छा होगा, हेल्दी इन्वायरमेंट उन्हें मिले यार, है ना, उतना ज़्यादा पॉल्यूटेड इन्वायरमेंट ना हो, आराम से हेल्दी इन्वायरमेंट हो, राइट, तब वो हेल्दी। अब अगर आपकी गलती है दैट आप अगर हर रोज पिज्ज़ा बर्गर ये सब खा रहे हो तब तो वो आपकी गलती है, राइट। बट अगर सरकार इंश्योर कर रही है दैट हाँ भैया वहाँ पे पॉल्यूटेड रीजन ना हो, हेल्दी फूड्स अवेलेबल हो लोगों को, है ना, साग सब्जी अवेलेबल हो, तब तो सरकार तो अपने तरफ से एफर्ट दे रही है ना, वो तो आपका गलती है दैट आप जाकर you know pizza विज़्ज़ा खा रहे हो, राइट, वो आपकी गलती है। अगेन वही चीज ना, सरकार अगर अवेलेबल भी करवाए तभी ये बहुत अच्छा है, राइट। तो wellbeing मतलब कब होगा, या तो लोग ऑन ओवर होलिस्टिक वे में खुश होंगे, खुश कैसे होंगे, या तो वो हेल्दी हो, है ना, तंदुरुस्त हो सर, शरीर से, मेंटली वही वो पीस होना चाहिए, है ना, मेंटल पीस या ना बहुत ज़्यादा जरूरी है अभी के लाइफ में। अभी के लाइफ में पता है लोगों के पास पैसे बहुत ज़्यादा है, बट लोगों के पास मेंटल मतलब सुखी लोग नहीं रहते हैं, राइट, ये होना चाहिए। और नो डाउट प्रॉस्पेरस लाइफ भी होना चाहिए, नो डाउट सबको अंबानी नहीं बनना है, हाँ, बट इतना ज़रूर बनना है जिससे एटलीस्ट हम चल सके, हम अपने आने वाले जनरेशन या फिर बच्चों के लिए कुछ तो सेविंग करके रख सके, राइट। नाउ ये तो एक जनरल डेफिनेशन हुआ, राइट, बट साथ ही साथ पता है ये वाला डेफिनेशन जो है ना, अलग अलग लोगों के लिए यह डेफिनेशन बिल्कुल अलग होता है। It has its different meaning for the different, uh, arena, different people, right. जैसे मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, सोचो कोई बंदा अमीर है, शाहरुख खान ही ले लो, राइट। शाहरुख खान कब खुश है? जब उसके पास एकदम मन्नत जैसा एक बहुत बड़ा you know एक, uh, फ्लैट है, राइट, फ्लैट या फिर बंगलो जो भी बोलिए, है ना, और साथ ही साथ उसके पास अच्छे अच्छे कार्स है, तभी ये खुश है। अगर इसके पास ये वाला साइकिल यार ये फिर ये वाला झोपड़ी अगर दे देते हैं जिससे गरीब को हमें खुश देखने को मिलता है, तो क्या शाहरुख खान खुश होता? नहीं, राइट। तो प्रोबेबली इनकी सोशल स्टेटस और इनके सोशल स्टेटस में लाख गुना आसमान का जमीन का अंतर है, राइट। प्रोबेबली इनका सोशल स्टेटस बोलता है दैट नहीं भैया ये सब चीजें होने से तब ये खुश है, बट इनका सोशल स्टेटस ये बोलता है दैट चलो भैया हमारे पास तो एक साइकिल और एक छोटी सी झोपड़ी, इसी से हम लोग खुश है, राइट। तो देख रहे हो कैसे ये पैरामीटर्स है, राइट। और देखो सिर्फ यही नहीं है ना, मतलब ओवरऑल अगर देखोगे जैसे हेल्दी बारे में बात बोले, राइट, तो आप अपने दिमाग से खुद बोलिए ना दैट क्या क्या wellbeing पैरामीटर्स हो सकता है। मतलब फिजिकली भी अच्छा होना चाहिए बंदा, देख रहे हो एकदम डोले शोले बनाए हुए हैं इन्होंने, है ना, फिजिकल wellbeing तो अच्छा होना ही चाहिए, बट इमोशनली भी ये जैसे मैंने बोला ना that mental peace होना चाहिए। तो क्या होगा, यहां हम बोल सकते हैं दैट हाँ इमोशनल wellbeing भी एक पैरामीटर ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। अच्छा सब तो शाहरुख खान नहीं होता है ना, सब कोई बहुत जने मैक्सिमम तो यही है ना जो मिडिल क्लास पीपल है, जो क्या लोग मतलब जाते हैं नौकरी करते हैं, राइट। तो वो लोग क्या हुए वर्क उनके लिए क्या हुआ, नौकरी का जॉब वाला जो प्लेस है, वर्क प्लेस जो होना चाहिए वो भी कंड्यूसिव होना चाहिए। मतलब ज्यादा ऐसा नहीं दैट ऑफिस में जा रहे हो आठ घंटा काम करने बट वो आपसे बारह घंटा काम ले ले रहा है, ये भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वर्क प्लेस wellbeing भी अगर हो, अगर इमोशनल wellbeing भी एग्जिस्ट करे, ओवरऑल अगर आपका हेल्थ अच्छा हो, है ना, आप पॉल्यूटेड फ्री रीजन में हो, तो हम होलिस्टिक वे में बोल सकते हैं दैट हाँ भैया आप खुश हैं, राइट। मतलब हम ये बोल सकते हैं दैट उस बंदे का जो कि ये सब सारा चीज हो, जो कि अगेन आप गांव में चले जाओगे ये बंदे का हेल्थ भी उतना भी खराब नहीं होता है, है ना, मतलब ये लोग भी अच्छा अच्छा हट्टा कट्टा चीज खाता है, राइट। इमोशनली ये लोग खुश रहते हैं, हाँ थोड़ा मोड़ा पैसा की तंगी जरूर होती है, बट वहां पर जो लिविंग स्टैंडर्ड है ना वो गाँव वाले इलाके में या फिर रूरल रीजन में वो काफी ज्यादा लो होता है, राइट। तो इतना पैसा इन लोगों के पास जरूर होता है जिससे वो आराम से अपना पेट भर सके, अपने बच्चों के पेट भर सके, राइट। और इनका वर्क प्लेस क्या होता है, अगेन अगर you know agriculture activity से इंक्लूडेड है तो एग्रीकल्चर, या फिर अगर छोटे मोटे माइनिंग रिलेटेड एक्टिविटीज करते हैं तो उससे भी वो दिनचर्या डेली का पैसा मिल ही जाता है, राइट। तो ओवरऑल तो खुश है, बट यहाँ पे जैसे मैंने बोला ना अभी डेली का पैसा मिल जाता है, मतलब डेली वेज अर्नर्स। अगर एक, एक सिचुएशन दे रहा हूं, एक सिचुएशन ऐसा है जो क्या डेली वेज अर्नर है और दूसरा सिचुएशन ऐसा है जो क्या you know जो नौकरी करता है, राइट। तो आप बताइए तो किनका social wellbeing पैरामीटर अच्छा होगा, डेली वेज अर्नर क्या इनका? ऑफ कोर्स इनका जो क्या महीने महीने में पैसे कमाते हैं। क्यों? क्योंकि डेली वेज अर्नर को एक प्रॉब्लम यह है दैट कल को मैं कमा पाऊंगा या नहीं। अब वैसे लोगों के लिए मैं नहीं बोल रहा हूं दैट जो क्या मतलब डेली वेज अर्नर में जो एक एक दिन में you know एक एक लाख रुपए कमाते हैं या फिर पचास हजार रुपए कमाते हैं, नहीं, उनके लिए नहीं बात बोली जा रही है। मैं उनके लिए बात बोल रहा हूँ जो क्या तीन सौ चार सौ रुपए लेबर ही का खर्चा मतलब प्रॉपर चल रहा है, ठीक है। तो इनके लिए अगर ओवरऑल wellbeing पैरामीटर्स देखोगे रिस्पेक्टिवली लो है। वो तो मैंने जस्ट कंपैरिजन करने के लिए बोला दैट हाँ एक शाहरुख खान ले लो और अगर कोई गरीब बंदा ले लो तो उन लोगों के दोनों के बीच में अगर social wellbeing का पैरामीटर्स एग्जिस्ट करे, अगर डेफिनेशन एग्जिस्ट माने अगर हम लोग यू नो डिस्कस करें तो क्या एक्चुअली में डेफिनेशन होना चाहिए अलग अलग लोगों में, राइट। तो अभी आ जाता है कुछ कुछ कंपोनेंट्स, दैट इज कौन कौन से ऐसे कंपोनेंट्स हैं जो कि Social Wellbeing पैरामीटर्स को इंश्योर करते हैं। तो सबसे पहला तो है भैया हेल्दी रहना, है ना। लोग अगर स्वस्थ रहेंगे तब नहीं लोग बोलेंगे, सोच सोचिए ना, आप जो छोटे से जो बड़े पले बड़े हो, ऑफकोर्स आप स्वस्थ ही पले बड़े होंगे यार, उसलिए ना आप अभी आराम से मेरा लेक्चर्स भी देख पा रहे हो प्रॉपर वे में मोबाइल में, है ना। तो ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, है ना। तो नो डाउट आप भी अगर अच्छे से पले बड़े होगे, अच्छा खाना पीना खाए होगे, अच्छे से यू नो हिस्ट पुष्ट खाना खाए होगे, अच्छा सा खाना मम्मी का बना, हाथ का बनाया हुआ, तो नो डाउट आप ये बोल सकता हूँ दैट हाँ भैया चलो हेल्थ पैरामीटर्स जो ओवरऑल है इसका बहुत अच्छा है, राइट। मतलब overall sorry social wellbeing parameters है ना, ये भी तो पैरामीटर्स में ही हम लोग गिनेंगे, राइट। एडुकेशन, अगर सोचो कोई एक बंदा जिसको प्रॉपर तरीके से एडुकेशन मिल नहीं पा रहा है, बट वहीं पर है आप जैसे जिसको अच्छा एडुकेशन मिला है, राइट, तो हम क्या बोलेंगे दैट यार ऑफकोर्स यार Social Wellbeing पैरामीटर्स में अगर देखोगे तो आपका अच्छा है ना। फूड और न्यूट्रिशन, अगर फूड ऐसा ही मतलब फूड तो मिले ही, ऐसा नहीं दैट फूड क्रंच होना चाहिए, बट साथ ही साथ न्यूट्रिशियस फूड भी मिलना चाहिए, राइट। तो उसको हम लोग बोलेंगे दैट हाँ भैया parameters is good in terms of social wellbeing thing, right. Equality एक, एक समाज में होना चाहिए, ऐसा नहीं दैट अमीर को मिल रहा है दैट गरीबों को नहीं मिल रहा है, नहीं, तब गरीबों का जो Social Wellbeing पैरामीटर्स है वो फिर डाउन हो जाएगा, समझ रहे हो बात। मतलब ओवरऑल गरीब जो है खुश नहीं रहेंगे, समझ रहा है। तो ये सब चीज भी एक होता है दैट अगर कोई भी सरकार सोचो अगर सिलेंडर ही है ना, ऐसा नहीं सिर्फ सिर्फ अमीर को सिलेंडर मिले है ना, गरीब के घर में सिलेंडर ना है, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, समझ रहे हो। गरीब के घर में भी, अमीर के घर में आ रहा है तो गरीब के घर में भी आना चाहिए। फ्रीडम एक बहुत बड़ा यू नो एक Social Wellbeing पैरामीटर है, आप खुद देख लो ना। जैसे एक छोटा एग्जांपल ले रहा हूँ, आप अरब कंट्रीज में चले जाओ, वहाँ पे औरतों को उतना ज़्यादा लिबर्टी नहीं है, बट वहीं पर आप इंडिया में आ जाओ, इंडिया पाकिस्तान में ही ले लो ना भाई, पाकिस्तान में भी देखो औरतों को उतनी लिबर्टी नहीं है, बट वहीं पर इंडिया में आ जाओ तो इंडिया में रिस्पेक्टिवली, क्योंकि ये यार डेमोक्रेटिक कंट्री है तो कोशिश की जाती है दैट हाँ ज़्यादा से ज़्यादा लिबर्टी देने की, राइट। बट अगेन इंडिया में भी कहीं ना कहीं अब हम लोग पीछे ही हैं, हम लोग को भी बहुत ज़्यादा काम करना है। नेपाल के पर्सपेक्टिव में अगर देख लीजिएगा परसेंटेज वाइज में दुनिया में नेपाल बहुत ही ज़्यादा आगे निकला हुआ है, यूएस से भी आगे निकला हुआ है, फिफ्टी सेवन परसेंट ऑफ वुमेन जो है वहां पे लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट में वो लोग इंक्लूडेड है, राइट। बट वहीं पर इंडिया में अगर देख लीजिएगा सिर्फ around twenty seven percent, which is very very poor you know data, right. तो अगेन ये तो एक जस्ट लेबर के आ, मैंने female labour force female labour force participation rate के लिए बोला, but in general in general अगर डिफरेंट अरीना में फ्रीडम अगर देख लो ओवरऑल एक होलिस्टिक वे में, तो भी अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं Social Wellbeing पैरामीटर्स जो है इसके ऊपर भी, भी डिपेंड करता है। पॉल्यूशन पॉल्यूशन की अगर बात करें तो अगेन यार दिल्ली देख लो काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूटेड है, वहीं पर एक गांव वाला रीजन देख लो वो ज़्यादा पॉल्यूटेड नहीं है, है ना। बट और इसीलिए ना मतलब क्या होता है दैट वहाँ पर जो है लोग ज़्यादा खुश नहीं रहते दिल्ली के साइड में, ऐसा मतलब जस्ट एक एनालॉजी में सेट कर रहा हूँ, right. Next is sex ratio. Sex ratio की अगर बात करें तो ये भी एक ओवरऑल कंट्री के लिए है, है ना, इन रीजनल वाइज या फिर माइक्रो रीजनल एनालिसिस अगर करोगे तो उसमें सेक्स रेशियो का कोई इंपैक्ट नहीं होगा, बट अगर ओवरऑल अगर इंडिया देख लोगे तो उसमें हम लोग देखोगे दैट नाइन फोर्टी थ्री मतलब थाउजेंड मेल्स के लिए 943 फीमेल्स ही सिर्फ एग्जिस्ट करती है, तो सेक्स रेशियो काफ़ी ज़्यादा पुअर है, है ना। चाइल्ड सेक्स रेशियो के देख लोगे तो वो तो और भी ज़्यादा पुअर है, राइट। तो ये सब कुछ कुछ फैक्टर है जो कि हम लोग बोल सकते हैं। Quality of life overall जो कि हम लोग अगेन नेक्स्ट वाले स्लाइड्स में आने वाले पढ़ने ही वाले हैं, तो डोंट वरी, क्योंकि quality of life भी जो है ना अल्टीमेटली ये सारे पैरामीटर्स का ही एक you know उपजाऊ चीज़ है, राइट, है ना। लाइफ एक्सपेक्टेंसी नो डाउट यार, आप जापान में देख लो लाइफ एक्सपेक्टेंसी किस कितना ज़्यादा है, 80 साल से भी ऊपर है, राइट। वहीं पर इंडिया में देख लो, राइट। तो इसीलिए कहीं ना कहीं वहाँ के लोग एटलीस्ट ये तो दिमाग में कंफर्म है ना भैया दैट हमारे वहाँ पे जो बूढ़े बुजुर्ग है वो लोग 85 ईयर्स हो, एटलीस्ट 85 ईयर्स, 90 ईयर्स, 100 ईयर्स से भी बहुत जने पार जी लेते हैं, राइट। जस्टिस, हाँ जस्टिस भी बहुत, अब जस्टिस हमारे देश का सिस्टम का जस्टिस क्या है, बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है जस्टिस, राइट। बट वहीं पर ऐसे बहुत सारे देश है जो कि बहुत जल्दी जस्टिस मिलता है, right. Law and order situation तो नो डाउट यार ये तो होना ही चाहिए, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर जहां पर ठीक है वहां का quality of life overall social wellbeing parameter अच्छा। आप खुद ही सोचिए ना, आप अगर कहीं पे फ्लैट खरीदिएगा या फिर कहीं पर घर खरीद रहे हैं तो आप कोशिश यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना जी दैट वहां पे लॉ एंड ऑर्डर अच्छा हो, वहां पे लोग अच्छे से रहते हो, राइट, प्रॉपर तरीके से। आप अब वहां पे अगर लोग हुड़दंगबाजी वाला लोग हो तो वहां पे आपको रहना अच्छा लगेगा नहीं, आपको आप सोचेगा नहीं भाई उतना झमेला वाला जगह में हमको नहीं रहना, कोई अच्छा वाला ऐसा जगह में रहता है जहां पर you know peace, at least mental peace हमें मिल सके, राइट। सोशल स्ट्रक्चर सिक्योरिटी, जैसे सोशल सिक्योरिटी नॉर्म्स भी देख लो, अगर वहाँ बहुत समय बहुत से बहुत देश तो अभी भी ऐसे है, जैसे सब सहारन अफ्रीकन ले लो, राइट, वहाँ पे सोशल सिक्योरिटी अभी भी नहीं दिया जाता प्रॉपर वे में, राइट। बट वहीं पर इंडिया में दिया तो जाता है ना, बट वहीं पर अगर इंडिया का पहला का मतलब प्री इंडिपेंडेंस इंडिया देख लो या फिर इंडिपेंडेंस के बाद का कुछ सालों देख लो, राइट, तो वहाँ पर हमारे देश में भी सोशल स्ट्रक्चर, सोशल सिक्योरिटी जो है प्रॉपर नहीं था। और स्पेसिफिकली वुमेन, चाइल्ड और ओल्ड एज के पीपल जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल होता है, राइट। तो इनकी सुरक्षा भी एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, क्योंकि इनकी सुरक्षा के ऊपर भी ये social wellbeing पैरामीटर एक बहुत हद तक डिपेंड करता है, राइट। तो ये सब चीज़ें हैं दोस्तों। अब हम लोग ये देख लेते हैं दैट, अच्छा एक चीज़ तो हम लोगों ने बोलना ही भूल गया दोस्तों, जैसे सोच लो ये Social Wellbeing जो हम लोग बात कर रहे हैं, नो डाउट ये वेरियस कंपोनेंट्स तो हम लोग देख ही रहे हैं, वेरियस पैरामीटर्स तो देख ही रहे हैं, बट आप ये बताइए तो क्या सिर्फ यही पैरामीटर, या फिर एक डिस्कस कर रहा हूँ, चलो आपके साथ एक छोटा सा डिस्कशन हो ही जाए, ठीक है, जिससे आपका ब्रेन स्टॉर्म हो जाए, है ना। आप बोलिए, देखिए अभी तक तो हम लोगों ने देख लिया, अब मैं आपको एक सिचुएशन देख रहा हूँ, एक जो है ना ये विलेज एरिया है, राइट, और एक है आपका जाके टाउन एरिया, ठीक है। आप बताइए इन जनरल विलेज के लोग ज़्यादा खुश है या फिर इन जनरल टाउन के लोग ज़्यादा खुश है? और विलेज के लोग अगर खुश है क्यों खुश है, टाउन के लोग अगर खुश है तो ये क्यों खुश है? ये आपके लिए एक होमवर्क रहा, राइट। और आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेरे को ये आंसर दोगे, है राइट। अब देखो इसके भी मैं आपको छोटा सा एक हिंट बता देता हूँ, है ना, जिससे आप देखो इसमें भी डाइकोटोमी है। कैसे? जैसे विलेज रीजन देख लो, विलेज रीजन काफ़ी ज़्यादा कंजर्वेटिव थिंकिंग की सोसाइटी की होती है ना यूजुअली, मैं यूजुअली का बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब एक्सेप्शन तो होता ही है, वो आप अपने आंसर को आंसर को कैसे लिख कर लिखोगे वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना, है ना।
विलेज एक तो कंजर्वेटिव है, बट वहीं पर यहाँ पे ज़्यादा कंजर्वेटिवनेस से नहीं होता टाउन रीजन में, ये ज़्यादा पर फ्रीडम यहाँ पर ज़्यादा होता है। बट मतलब इस फ्रीडम के सेक्टर में तो टाउन एरिया अच्छा है, बट वहीं पर एयर पोल्यूशन देख लो, टाउन एरिया में कितनी बर्बाद एयर पोल्यूशन होती है, बट वहीं पर विलेज एरिया में क्या एयर पोल्यूशन ज़्यादा होती है? नहीं, राइट। तो ये एक छोटा सा हिंट मैंने दिया, आप आपको इसको और भी ज़्यादा यू नो मॉडिफाई करना है और आपको सोचना है दैट कैसे विलेज लाइफ में अगर सोशल wellbeing पैरामीटर अच्छा है तो क्यों अच्छा है, उसके रीजंस क्या है, अगर अच्छा नहीं है तो क्यों नहीं अच्छा। ये एक छोटा सा डाइकोटोमस कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने दिया, राइट। बाकी सब आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, क्योंकि इतना तो मैं एक्सपेक्ट कर ही सकता हूँ आपसे, <laughs> समझ रहे हो बात। एनीवेज, अगर social wellbeing की ओवरऑल हम लोग बात करें तो अब हम लोग देख लेते हैं कुछ कुछ चैलेंजेस भी, राइट। चैलेंजेस बोले तो जैसे आ, देखो ये तो हम लोगों ने अच्छी अच्छी बातें कर ली ना, दैट हाँ भैया हेल्थ रहेगा तो एडुकेशन अगर कहीं पर अच्छा होगा तो सब कुछ अच्छा होगा, ठीक है। बट यार आप खुद सोचो ना, एक सोशल, ठीक है social wellbeing है, बट एक चैलेंज, बहुत बड़ा चैलेंज आ जाता है वहाँ का पॉलिटिकल सिस्टम, राइट। सो सबसे पहले तो हम लोग बोलेंगे पॉलिटिकल सिस्टम, दूसरा हम लोग बोल सकते हैं लॉ एंड ऑर्डर सिस्टम, है ना, तीसरा हम लोग बोल सकते हैं पोल्यूशन लेवल, राइट, उस रीजन का। अगर सोचो उस रीजन में कोई ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो रहा है, जैसे सोच लो म्यांमार में जो रोहिंग्या मुस्लिम्स के साथ जो हुआ है, राइट, तो क्या वहां पे रोहिंग्या मुस्लिम्स का social wellbeing पैरामीटर अच्छा है, right, for that matter, for that matter in general अगर ज-, वहाँ के म्यांमार की जनता का ही देख लो, राइट, तो वहाँ पे तो आए दिन यू नो तख्ता पलट होते रहता है, है ना। रिसेंटली कू हो गया था, है ना। तो आप खुद बोलो, खुद बोलो ना, वहाँ के लोग क्या खुश है ज़्यादा? नहीं है, राइट। समझ लो बात। ये सब कुछ कुछ अगेन ये सब चैलेंजेस है, आपको खुद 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 ही समझना पड़ेगा। और चैलेंजेस कुछ नया नहीं है, जैसे यही वाला कंपोनेंट हुआ ना आपका जाके social wellbeing पैरामीटर का, इसी के भीतर से आप चैलेंजेस निकाल सकते हो। कैसे बताओ तो सेक्स रेशियो, सोचो कोई रीजन का सेक्स रेशियो काफी ज्यादा स्क्यूड है, राइट, वहां पे सिर्फ 800 ही फीमेल है फॉर 1000 मेल्स, राइट, तो कितना स्क्यूड सेक्स रेशियो होगा, <laughs> राइट, मतलब आने वाले समय में प्रॉब्लम है, है ना। तो अगर सोचो कोई कोई रीजन, जैसे मैंने अरब कंट्री का ही एग्जांपल लिया, वहाँ पे एटीट्यूड टुवर्ड्स वुमेन देखो कितना ज़्यादा पुअर है, कितना ज़्यादा नेगेटिव, क्योंकि वहाँ पे पैट्रियार्कल सोसाइटी काफ़ी ज़्यादा एग्जिस्ट करती है, बहुत ही तगड़े तरीके से वो एग्जिस्ट करती है बेसिकली, राइट। तो अब अगर हम लोग देखें social wellbeing, अ, जो है हम लोग, अ, क्या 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 नेसेसरी है दैट, ठीक है हम लोगों ने चैलेंजेस देख लिया, अब हम लोग क्या बोल सकते हैं दैट हाँ भैया अगर हम अपने वैल्यू सिस्टम को कंजर्व कर सके प्रॉपरली तो social wellbeing पैरामीटर्स कहीं ना कहीं अच्छा होंगे। कहीं ना आप क्या आप देख रहे हैं दैट अभी हमारे सोसाइटी में कि वेस्टर्नाइजेशन कल्चर, जो ग्लोबलाइजेशन के कारण जो वेस्टर्नाइजेशन आ रहा है, कितना ज़्यादा इंपैक्ट कर रहा है। आप शहरों में जाइए, आप दिल्ली जाइए, आप, अ, अ, मुंबई चले जाइए, वहाँ पे आपको ये दिखेगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ आपको, ठीक है। आप सुने होंगे दिल्ली में कुछ कुछ ऐसे पार्क्स हैं जहाँ पर कपल्स जो है यू नो डे लाइट में काफ़ी ज़्यादा पब्लिक डिस्प्ले ऑफ अफेक्शन करते हैं, right. Now is that good for it? आप लोगों से वहाँ पे कपल्स को जाके पूछोगे तो they are, they will be like okay this is India bro, we are very much, uh, you know एडवांस्ड, है ना, वो बहुत चिल आउट रहेंगे। बट ऐसा नहीं होता ना, आपको एक लार्जर एंगल में सोसाइटी को हमें देखना पड़ेगा, है ना। आप बोलिएगा यार अब मैं तो अंकल अंकल टाइप का बात कर रहा हूँ। देखो भाई, अब आपको डेटा के साथ बता रहा हूँ। देखो एक लार्ज सोसाइटी अगर इंडिया में देखोगे तो ये जो वेस्टर्न कल्चर का जिनके सिर के ऊपर भूत चढ़ा हुआ है ना, वो पता है बहुत ही ज़्यादा माइन्यूट है, लेस देन 5% भी वो लोग नहीं है। बट 95% जो जनता है ना वो वैसे हैं जो कि हमारे कल्चरल वैल्यू सिस्टम को, जिससे आप भी आते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग भी तो अपना चाहते ही हैं ना दैट हमारे इंडिया का कल्चरल वैल्यू सिस्टम कंजर्व रहे, राइट। तो क्या आप ये सब अलाउ हो दे सकते हो? नहीं, राइट। प्रोबेबली आप भी जब you know बहुत ज़्यादा यंग थे तो आपको भी शायद ये वाला कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लग रहा होगा। बट अभी जब आप you know इस प्रिपरेशन फेज में हो, जब आपको लग रहा है दैट अरे भाई दुनिया की तो सारे कंट्रीज अपना कल्चर को बचाने में, जैसे जापान देख लो, है ना, वहाँ पे आप अंग्रेजी बोलने, वो लोग अंग्रेजी बोलने नहीं आता है, है ना, हिंदी तो दूर की बात है ना। चाइना में जाओ, वहाँ पे तो भाई उन लोगों ने तो बिल्कुल कट ऑफ ही है, मतलब अपने देश का सब कुछ, उन लोग का फेसबुक अपने देश का बना हुआ है, व्हाट्सएप भी उन लोग का अपना देश का बना हुआ है, ठीक है। तो वो लोग देख रहे हो बिल्कुल अलग रह रहे हैं, अपना लैंग्वेज को प्रमोट कर क्या क्या नहीं करते हैं। बट हमारे यहाँ पर ओ भाई साहब किसी ने अंग्रेजी में बोल दिया तो ओ भाई कितना अच्छा है, है ना, हिंदी में कोई बोल रहा है, अरे यार हिंदी में बोल रहा है, कैसा होगा बंदा, ठीक है। मतलब देखो ये व्यू पॉइंट है, राइट। तो कहीं ना कहीं हमें अपना वैल्यू सिस्टम को कंजर्व करने की जरूरत है। वैल्यू सिस्टम कंजर्व मतलब ये कैसे करेंगे भाई, हवा में उड़ के वैल्यू सिस्टम कंजर्व होगा क्या? कैसे नहीं कर पाओगे, आप खुद सोचो ना। आप जो हमें जो एडुकेशन दे रहे हैं, हम छोटे से ही वैसे एडुकेशन, अगर हम अपने बच्चों को वैसे संस्कार दे, राइट, है ना। दे, देखो कुछ भी हो जाए, बच्चों को घर से जो संस्कार मिलता है ना भाई, भले जितना भी स्कूल में पढ़े, जितना भी वो आउटर वर्ल्ड देखे, घर का संस्कार घर का संस्कार ही रहता है, वो संस्कार रह जाता है ज़िंदगी भर, ठीक है। वो चीज़ हमें इंश्योर करना पड़ेगा। ये जो बहुत सारे आप देख लो पॉलिटिकल पार्टीज जो खुल के बोल देते हैं, जब कभी भी अगर रेप केसेस होता है, मैंने बहुत सारे ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज को देखा है, मुखिया को, पॉलिटिकल पार्टीज के मुखिया को, दैट वो लोग बोलते हैं अरे लड़का से गलती हो गया, इससे थोड़ा ना होता है जी, हैं गलती कैसे हो गया भाई, है ना। जस्टिस अगर आपको देना है तो एक छोटा देखो ना, निर्भया केस में कितना साल लग गया जस्टिस देने में, है। ये जब फटाक से जस्टिस होना चाहिए, इतना टाइम क्यों ले रहे हो भाई, इतना टाइम क्यों फांसी देने में लगाया आपने, है ना। आपको तो 2-3 साल में वो उस, उस केस में खुद कुछ लेट होना था, उस तो चुटकी में हो जाना चाहिए था जल्दी, है ना। तो ये सब हर एक सेक्टर में लेकिन आपको समझना पड़ेगा, right. Overall law and order situation को हमें इंश्योर करना पड़ेगा बहुत ही सख्ती से लागू हो सके, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन अगर सख्ती से लागू होगा तो ही उस सोसाइटी में पीस प्रिवेल करेगा, तो ही ये social wellbeing पैरामीटर्स जो है वो कहीं ना कहीं हमारे स्ट्रांग हो गए, राइट। ओवरऑल सोशल ऑर्डर को मेंटेन करना है, ओवरऑल इक्वालिटी मेंटेन करना है। सोशल ऑर्डर मेंटेन कैसे करोगे? अगर आप इक्वालिटी मेंटेन रहोगे तो ऑब्वियस बात है सोशल ऑर्डर मेंटेन रहेगा ही। हर एक लोगों का बेसिक नीड जो है वो सबको तो फुलफिल करना ही पड़ेगा। हर एक लोगों को प्रॉपर साग सब्जी तो अवेलेबल करवाना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं दैट अचानक से प्याज का दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गया, राइट। वो सरकार की जिम्मेवारी है भैया, है ना। आप क्या कर रहे हो, है ना। हम लोग तो पैसे दे रहे हैं, हम लोग तो आपको डायरेक्ट टैक्स भी भर रहे हैं, इनडायरेक्ट टैक्स भी भर रहे हैं, आपका जिम्मेवारी है ना, आप ही सबको मैनेज करो, समझ लो बात। तो ये सब बेसिक नीड्स को कहीं ना कहीं फुलफिल करने की, इंश्योर करने की जरूरत है और एक अपॉर्चुनिटी लोगों को प्रोवाइड करने देना पड़ेगा जिससे लोग आने वाले सिचुएशन, आने वाले टाइम में अपने आप को एडवांस कर सके। ये कैसे एडवांस कर पाएंगे भाई? देखो ये सब तभी हो पाएगा जब, जैसे से फॉर एग्जाम्पल पहले लोग आपको ज़्यादा देखते थे, लाइक लोग बिजनेस के, मतलब लोग बिजनेस के पीछे तो भागते ही नहीं थे, लोग सरकारी नौकरी, नौकरी नो डाउट आप लोग भी सरकारी नौकरी के पीछे ही भाग रहे हो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, बट अभी ऐसे बहुत चंक ऑफ इंडिया जहाँ पर इंटरप्रेन्योरशिप एक नया सा कीड़ा लोगों के भीतर में जा रहा है। और नो डाउट यूट्यूब आने के बाद, फेसबुक आने के बाद, सोशल मीडिया आने के बाद ये इंटरप्रेन्योरशिप अपॉर्चुनिटीज जो है ये बहुत ज़्यादा बढ़ भी रही है, राइट। तो यही इसी टाइप के छोटे मोटे अपॉर्चुनिटीज लाने पड़ेंगे सरकार को, है ना। इसके लिए जो भी कानून में संशोधन चाहिए वो सब हमें करने पड़ेंगे, तब हमें कहीं ना कहीं इंश्योर कर सकते हैं that overall ये जो पैरामीटर्स है Social Wellbeing का वो हम लोग इंश्योर कर सके। और Social Wellbeing पैरामीटर में ओवरऑल अगर हम लोग डिस्कस करें, क्या क्या डिस्कस किया, देखो तो देखो डेमोक्रेटिक, अ, जो वैल्यूज है वो कंजर्व करनी पड़ेगी, राइट। सोशल लाइफ प्रॉपर होनी चाहिए, वर्क जहाँ पे वर्क लाइफ जो है वो आपका you know ज़्यादा हेक्टिक ना होना चाहिए, ज़्यादा स्ट्रेसफुल नहीं होना चाहिए, राइट। ओवर तो ये, अ, एडुकेशनल प्रॉपर है ना, फाइनेंस जैसे सोशल सिक्योरिटी, ये सब हम लोगों ने डिस्कस किया, राइट। तो ये सब हम लोग कर सकते हैं। Overall law and order situation जिससे सिक्योरिटी मेंटेन रहे, इन्वायरमेंट जिससे सेफ रहे, ओवरऑल हेल्थ डायमेंशन इंक्लूड होना चाहिए, राइट। तो ये सब अगर होगा तो no doubt social wellbeing parameters भी जो हैं यह भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे और हम इंश्योर कर सकते हैं दैट आने वाले समय में नो डाउट वो देश को जो है एक अच्छा किक स्टार्ट मिलेगा, राइट। और यही जब डिस्कस कर रहे हैं तो दोस्तों क्यों ना हम लोग एक सरकारी, सरकारी क्या मतलब सरकारी तो नहीं है ये, बट ओवरऑल वर्ल्ड लेवल में एक डेटा को डिस्कस कर लेते हैं जिसको हम लोग कहते हैं world happiness report. World happiness report में अगर देख लीजिएगा ऑलमोस्ट सब समय जो है फिनलैंड ही आता है, राइट। तो इस बार भी फिनलैंड ही टॉप में है, राइट। अब कुछ कुछ जो मैं एरो में दिखाया हूँ ना, तो वहां पे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट नेशंस है जो कि हमारे लिए काफी ज्यादा काम में है, जैसे फिन नो डाउट ये फर्स्ट रैंक है तो इसीलिए इनको दिया हुआ है, बट एनीवेज ऑस्ट्रेलिया का देख लो इलेवेंथ रैंक में। इसराइल, आप सोचिएगा यार यहाँ पर तो काफी ज्यादा डिस्प्यूट्स चलते रहता है वहां पर, वेस्ट बैंक है ना, गाजा पट्टी, हिजबुल्ला। तो देखो स्टिल यहाँ ये जो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो है ना, ये ज्यादातर सर्वे से भी लिया जाता है, मतलब लोगों को पूछा जाता है दैट बताओ भाई, वैसे देखो अलग अलग पैरामीटर्स है, जैसे ये आप रंग देख रहे हो अलग अलग रंग, तो ये अलग अलग रंग बतलाता है डिफरेंट अलग अलग पैरामीटर्स। वो पैरामीटर्स आपको जानना नहीं है यार, आपको तो खाली नॉर्मल चीज जानना है दैट क्या मतलब ये Social Wellbeing पैरामीटर्स इस देशों का अच्छा है, वो आपको जानना है, ठीक है। मतलब लोगों को भी पूछा जाता है ना <clears throat> तो उसको भी एक बहुत मेजर वेटेज दिया जाता है, ठीक है। तो इसराइल के लोग भी शायद बोलते हैं वो लोग खुश हैं भाई। मैं यूके के देख लो रैंक, अ, नाइ-, अ, 17 है, यूएसए देख लो नाइन, रैंक 19 है, ताइवान देख लो, ताइवान इसको काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में देखते हो ना, है ना, तो ताइवान का भी रैंक 24 है, मतलब ताइवान के लोग भी रिस्पेक्टिवली बहुत ज़्यादा खुश है। वहीं उसके बाद आता है रशिया, देख लो 76 रैंक, बीच में बहुत सारे कंट्रीज है मैंने, अ, you know skip मार दिया, राइट। हांगकॉन्ग देख लो <coughs> जिसमें चाइना ने अभी कब्जा मार लिया, राइट। तो इसका तो आने वाले समय में गारंटी है, इसका जो रैंक है ना और भी नीचे गिरने वाला है हांगकांग का, ये मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, है ना। वियतनाम देख लो, वियतनाम हमसे भी अच्छा है, अभी तक इंडिया का तो आपने जिक्र नहीं देखा है ना। देखो हमसे चाइना भी अच्छा है, हमसे नेपाल भी अच्छा है, हमसे मालदीव भी अच्छा है, हमसे बांग्लादेश भी अच्छा है भैया, साउथ अफ्रीका भी का रैंक भी देखो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। पा-, यही क्यों पाकिस्तान सबसे ज़्यादा शॉकिंग चीज़ है। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान के लोग भी इंडिया के लोग से बहुत ज़्यादा खुश है, है ना। इराक देखो भाई, काफ़ी ज़्यादा डिस्टेबल रीजन है। आपको लग रहा है ना दैट क्या मैं क्या फालतू बक रहा हूँ, बट देखो भैया ये वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है, ये इसको सीरियस लोगे तो लो, anyways but still you know एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स है। तो बुर्किना फासो देखो, ईरान के लोग भी ज़्यादा खुश है, in spite of the fact that वहाँ पर की इकोनॉमी पूरी खस्ता है आफ्टर सैंक्शंस, है ना, इतने सालों से सैंक्शंस लगा हुआ है उसके ऊपर, है ना। हमारे आजू बाजू वाला देश देख लो, म्यांमार, वहाँ के लोग भी खुश है, श्रीलंका के लोग भी खुश है, और हम लोग, हम लोग देखो वन थर्टी नाइन्थ रैंक में है, मतलब देख रहे हो कितना पीछे रैंक है हमारे पीछे। तो चलो यमन, तंजानिया, अफगानिस्तान, चलो ये सब का है तो ठीक है, बट हमारे को इतना पीछे दे दिया यार आपने, है ना। मतलब दुनिया का one of the biggest country, second largest population, है ना, इतना तब भी इतना पीछे। एनीवेज, तो these are the various things जो क्या एक आपको एक दिखाना था दैट हाँ चलो भैया ये वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट बेसिकली बोलती है, राइट। तो अब समझ गए, देखो ये भी एक पैरामीटर ही है वर्ल्ड हैप्पीनेस। कोई भी देश खुश क्यों है? क्योंकि वहाँ के जो डिफरेंट सिस्टम्स है, जो कि हम लोगों ने बात किया अभी यहाँ पे, जहाँ पे आपको आ जाता है हेल्थ, आपको आ जाता है, राइट, जहां पर आपको वेरियस अदर पैरामीटर्स जो क्या जैसे आ, क्या बोल गया, हेल्थ ले लो, right, education, food, freedom, pollution, है ना, social justice and all, right, sex ratio. तो ये सब सारे पैरामीटर्स के हिसाब से अगर देख लीजिएगा तो कहीं ना कहीं you know world happiness reports, वैसे सारे पैरामीटर्स तो देख के नहीं लिया जाता है, कुछ कुछ है जिसमें सर्वे भी किया जाता है, बट स्टिल you know ये सब कुछ कुछ पैरामीटर्स है जिसके आधार पर डिफरेंट देशों को रैंकिंग डाला गया है, राइट। और हमारी देश इतनी पीछे। एनीवेज, uh, ये तो जस्ट एक फैक्ट्स के बारे में रहा। अब आ जाता है थोड़ा दोस्तों, देखो टॉपिक में क्या है, social wellbeing and quality of life. तो quality of life भी लगे हाथों एक बार डिस्कस कर लेते हैं, राइट। Quality of life बोले तो इसको क्या कहते हैं, जीवन की गुणवत्ता, है ना। देखो quality of life मतलब ही होता, इसका हिंदी अर्थ है जीवन की गुणवत्ता, राइट। अब जीवन की गुणवत्ता अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये क्या है, है ना, मतलब आप जीवन में कितना गुण खुश है, मतलब आपकी ओवरऑल क्वालिटी कैसी है, है ना। नो डाउट ये Social Wellbeing तो वो तो पैरामीटर्स है ना जिससे क्या ओवरऑल Social Wellbeing एग्जिस्ट कर सकती है। तो जो सरकार का दायित्व था Social Wellbeing इंश्योर करना, सरकार ने कर दिया। अब आपकी लाइफ कितनी खुश है, भले ही आपका पॉल्यूटेड फ्री जगह में रहते हो, भले ही आप भले भले ही आप अच्छा कमाते भी हो, भले ही आपका दरमा जो है एक लाख रुपया पर महीना है, बट स्टिल अगर आपके घर में अशांति हो, आपके घर में आपके वाइफ के साथ अशांति हो, आपके बच्चों के साथ अशांति हो, तो क्या आप खुश रह पाओगे? नहीं, राइट। मतलब यह सिर्फ और सिर्फ सोशल ही नहीं, सोशल पैरामीटर्स तो हम लोगों ने पिछला देखा, हेल्थ पैरामीटर्स भी इंक्लूड करती है, इन्वायरमेंट पैरामीटर्स भी, इकोनॉमिकल पैरामीटर्स भी, और साथ ही साथ सोशल में घर के जो पैरामीटर्स है, मतलब ओवरऑल मतलब इंटरनल पैरामीटर्स को भी इंक्लूड किया जाता है और उससे पता लगाया जाता है दैट ओवरऑल उस रीजन में कैसा लाइफ है एग्जिस्ट करता है। मतलब कोई एक पर्टिकुलर इंसान का लाइफ कैसा एग्जिस्ट कर रहा है, कोई पर्टिकुलर फैमिली का लाइफ एग्जिस्ट कैसे कर रहा है। तो कोई अगर पर्टिकुलरली अगर देखोगे तो उसके हम लोग quality of life को इंश्योर करने में यहाँ पे बेसिकली मदद करती है, ठीक है। Quality of life, quality of life की भी वेरियस पैरामीटर्स है दोस्तों। जैसे कि हम लोगों ने देखा that wellbeing पैरामीटर तो होना ही चाहिए, बट साथ ही साथ साइकोलॉजिकल, दैट इज आप स्ट्रेस फ्री होने चाहिए, फिजिकल दैट इज फिजिकली आप फिट होना चाहिए, फंक्शनली आप you know able होना चाहिए। जैसे सोचो कोई अगर दिव्यांग पर्सनस है, राइट, मतलब डिसेबल्ड पर्सनस, तो उनके quality of life लेकिन थोड़ा ज़रूर इंपैक्ट होता है, समझ रहे हो बात। सोशल इंटरेक्शन नो डाउट, अगर आप ऐसे सोसाइटी में जहाँ के लोग आपसे बात ही नहीं कर रहे तो आपको कैसा अजीब टाइप का लगेगा ना, है ना। रिलीजियस और स्पिरिचुअल स्टेटस, तो दीज आर द फैक्टर्स जो कि डिसाइड करता है that overall quality of life क्या है कोई रीजन का, है ना। इकोनॉमिक है ना स्टेटस, वोकेशनल स्टेटस है ना, तो ये सब सब कुछ कहीं ना कहीं डिटरमाइन करती है। और यही सब चीजें नहीं दोस्तों, जैसे कि मैंने सब कुछ बोला, health, work, financial material status है ना, बिलोंगिंग्स आपके पास कितने जायदाद है, मतलब ये सब भी कहीं ना कहीं फैक्टर है, इनडायरेक्ट फैक्टर आप बोल सकते हैं। इमोशनल wellbeing तो है ही, सोशल रिलेशनशिप तो है ही, बट साथ ही साथ जीडीपी भी है आपका ओवरऑल। अगर देश का देश का अगर क्वालिटी देख ले तो ये तो जीडीपी होता है, बट इनडायरेक्ट अगर इन जनरल एक पर्सन की बात करें तो वहां का उनका मंथली इनकम या फिर सैलरी जो भी हो, ठीक है, है ना, पर कैपिटा इनकम हम बोल सकते हैं, राइट, है ना। वैसे ही ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स भी बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और अभी हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था दोस्तों थोड़ी देर पहले, हम लोगों ने देखा था दैट कैसे आपका जाके वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट you know हमें पीछे रखा है, बट वहीं पर अगर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में अगर देख लोगे तो लेकिन इंडिया अच्छा रैंक में लाई कर रहा है रिस्पेक्टिवली, है ना, पाकिस्तान से अच्छा रैंक में है ना। तो अगेन ये सब जो है रैंक्स है ना, काफी ज्यादा you know confusion वाला रैंक है, मेरे को खुद ही कंफ्यूजन लगता है तो आपको तो खैर लगेगा ही। एनीवेज उतना मतलब जस्ट देखो रैंक है क्योंकि ये है एक रिकॉग्नाइज्ड वर्ल्ड रिकॉग्नाइज्ड रिपोर्ट है, इसीलिए बेसिकली अपन डिस्कस भी कर रहे हैं, अदरवाइज तो मैं डिस्कस भी नहीं करता, उनको भाव भी कौन देता है, है ना। Anyways social progressiveness index, world happiness index, ये लेकिन सारे इंडेक्सेस हैं जो क्या इनडायरेक्टली या फिर डायरेक्टली हमें बताया दैट बताते हैं दैट ओवरऑल कोई भी रीजन में कोई भी रीजन का quality of life जो है वहां के पीपल का वो कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब बेसिकली पैरामीटर्स है जो क्या आप हमें समझने पड़ेंगे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं आपसे दैट बताइए भैया दैट ये quality of life है क्या, क्या आप बोल पाइएगा दैट ठीक है quality of life मतलब वो लाइफ जहां पर कोई भी सिचुएशन में लोगों का हेल्थ प्रॉपर तरीके से हो, मतलब हेल्दी हो वो, है ना, ओवरऑल न्यूट्रिशियस उन्हें फूड्स मिले, राइट, इन्वायरमेंट उनकी क्लीन हो, राइट, वाटर अवेलेबिलिटी हो, क्लीन वाटर अवेलेबिलिटी हो, राइट, है ना, कहीं ना कहीं आपका सोशल रिलेशनशिप भी अच्छा होना चाहिए। ओवरऑल सरकारें जो फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रही हैं, जैसे ऐसा नहीं दैट हाँ सिर्फ अमीरों को ही फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रहे हो आप, गरीबों को नहीं कर रहे हो, ठीक है। ओवरऑल सोशल सिक्योरिटी भी एक बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो क्या होना चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर्स होना चाहिए, राइट। तो कहीं ना कहीं ये जो जो भी हम लोगों ने Social Wellbeing में पढ़ा था वही सारे चीजें हम लोग देख रहे हैं quality of life में। तो क्या हम बोल सकते हैं that quality of life जो है यह एक टूल है? जी हाँ दोस्तों, यह एक टूल है जिससे हम कोई भी कम्युनिटी का डेवलपमेंट को आंक सकते हैं, आकलन कर सकते हैं। जैसे सोचो कोई एक ऐसा रीजन जहां पर बहुत मिडिल क्लास, सारे मिडिल क्लास पर्सन है और वहां पे हर कोई खुश है, है ना, कोई भी त्योहार मनाता है सब कोई मिलकर मिल बांट कर मना रहा है। कोई एक ऐसा रीजन है जहां पे सब कोई एकदम अमीर है, एकदम A to Z, A to Z, है ना, सब कोई बोल रहा है भाई मेरे पास तो मर्सिडीज है, कोई बोल रहा है भाई मेरे पास ऑडी है, मेरे पास हायाबुसा है, मेरे पास ई है, फलाना ढिकना है ना, और सब कोई अपने अपने में ही मजा है, कोई भी सोशल इंटरेक्शन ज्यादा नहीं है। तो आप बताइए किस किस रीजन में ज्यादा खुशहाली है, किस रीजन का ओवरऑल क्वालिटी अच्छा है लाइफ का? ऑफ कोर्स अगर हम देखें तो इसी रीजन का है, ठीक है, क्योंकि ये लोग रिस्पेक्टिवली हर एक पैरामीटर्स में वो सोशल, मतलब सोशल का सोशल टच अगर आप बोलिए या फिर कुछ भी बोलिए, सब कुछ में ये सब चीजें अच्छे हैं, राइट। तो ऑफकोर्स हम लोग इनके केस में लेकिन वो चीज हम लोग अच्छा जरूर बोलेंगे, ठीक है। वैसे ही ये तो सोशल हो गया, ये तो इकोनॉमिक भी हम लोगों ने बात किया जहां पर ऑफकोर्स यार लोगों के पास इकोनॉमिक भी होना चाहिए, है ना। बट हेल्थ रेट में अगर बात करें तो दूसरा दोस्तों हेल्थ भी होना चाहिए। जैसे आप सोचो ना, आप कहीं पर अगर एल्डरी केयर फैसिलिटीज है तो हम क्या बोल सकते हैं दैट हाँ भैया वहाँ पे सोशल quality of life अच्छा है, बिल्कुल अच्छा है, राइट। क्या वहाँ पे क्वालिटी ऑफ अगर कहीं पर हेल्थ केयर मिल रहा है आपको तभी ना हम बोलेंगे दैट हाँ भैया ओवरऑल वहाँ पे quality of life अच्छा है, क्योंकि वहाँ पे अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स है, है ना। वहाँ पे अगर सोचो कम से कम लो बर्थ बेबीज अगर पैदा हो रही है, मतलब ओवरऑल हेल्थ इंडिकेटर्स अगर वहाँ के अच्छे हैं तो कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं हाँ यार ओवरऑल अच्छा है, राइट। इंप्लॉयमेंट में अगर सोचो वुमेन वर्कफोर्स हम लोग बोलते हैं ना, वुमेन वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन रेट बढ़ाना चाहिए। कैसे बढ़ेगा भैया? अगर आप सरकारी अगर क्रेश फैसिलिटी अगर अवेलेबल नहीं करवाओगे तो नहीं बढ़ पाएगा ना। तो क्रीश फैसिलिटी अगर अवेलेबल हो तो कहीं ना कहीं क्रीश क्रीच क्या होता है पता है, वो जो महिलाएं जो जाती है ना अपना काम करने, तो वहीं पर एक तो ऐसा वार्ड रहता है जहां पर बच्चों को प्रॉपर तरीके से, मतलब महिलाएं काम कर रही है अपने ऑफिस में, बट साइड ही साइड उन लोग को जाकर जाने के और अपने बीच बीच में बच्चों को दूध भी पिलाना पड़ता होगा, ठीक है। तो उस टाइप के फैसिलिटीज को हम लोग क्रेश फैसिलिटीज कहते हैं। तो वो सब अगर अवेलेबल हो, एम्बुलेंस फैसिलिटीज अगर अवेलेबल हो, तो ओवरऑल हेल्थ के पैरामीटर्स ऐसे हम लोग देख सकते हैं। वैसे ही इमोशनल wellbeing पैरामीटर्स भी हम लोग अलग सकते हैं। वैसे ही देखो अलग अलग पैरामीटर्स लेकिन अलग अलग होते हैं, और इनको अगर एग्जॉस्टिवली अगर आपको डिस्कशन करना है तो दोस्तों देखो ये तो क्या हुआ ना दैट नो डाउट इतना तो हम लोग जरूर डिस्कस कर लें दैट जो रिविजन पर्पज के लिए अच्छा हो, राइट, है ना। या फिर अगर आप बिल्कुल आपने पढ़ा होगा तो अच्छे से पढ़ सकते हो, राइट। बेसिक्स तो पूरा कवर किया ही जा रहा है यूट्यूब सेशन में, बट एडवांस सेशन में जहां पर और भी एग्जॉस्टिवली डिस्कशन और भी अगर करंट अफेयर्स का इंक्लूजन अगर आप प्रॉपर तरीके से देखना चाहते हो तो आप हमारे स्मार्ट क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हो। अभी तो स्मार्ट क्लास में बहुत अच्छा आपको जाके फैसिलिटीज मिल रहा है, आपको सिर्फ इंग्लिश में ही नहीं बल्कि Hinglish, जैसे कि मैं यहाँ पे पढ़ाता हूँ ना, लिखा हुआ इंग्लिश में और बताता हूँ इंग्लिश में, राइट, तो वैसे भी क्लासेस अवेलेबल है। और प्रॉपर तरीके से अगर आप एक्सेस करना चाहते हो तो नीचे डाउनलोड कीजिए स्मार्ट रैंकर्स एजुकेशन ऐप, उसका लिंक सब कुछ नीचे में डिस्क्रिप्शन में दिया भी हुआ है आपको, ठीक है। प्रॉपर तरीके से आपको एकदम क्लासरूम एनवायरनमेंट फैसिलिटीज आपको मिलेंगी, राइट। तो इससे बेसिकली ये सब चीज हो गया। अब कुछ कुछ और भी दोस्तों चीजें हम लोग देख लेते हैं। मतलब यहाँ पे जो है ना कुछ कुछ न्यूज़ के रिलेटेड भी हम लोग चीज़ें खंगाल लेते हैं, जैसे Social Wellbeing की अगर बात करें या फिर quality of life की, ठीक है। तो ओवरऑल कुछ कुछ ऐसे पैरामीटर ज़रूर है जो कुछ कुछ हमारे देश के सरकारी डेटा ऐसे ज़रूर है जिससे हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। जैसे जैसे अगर इंडिया की बात करें, इंडिया में अगर सुसाइड के रेट्स ले लें, राइट, तो दोस्तों देखो साल दर साल 2017 में जितना सुसाइड था 2018 में उससे भी ज़्यादा बढ़ गया, 2019 में उससे भी ज़्यादा बढ़ गया, है ना। तो ये क्या हमें देखने को मिल रहा है दैट ईयरली सुसाइडल रेट जो है बढ़ते रह रही है। और स्टेट्स के अगर हम लोग देखें तो प्रॉपरली कौन कौन से स्टेट्स आ गए, जैसे देखो महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा सुसाइड्स होता है, तमिलनाडु में उससे कम, उससे कम वेस्ट बंगाल में। तो देखो ऐसे ट्रेंड बेसिकली दिख रहा है। तो इस ट्रेंड से क्या हम लोग बता सकते हैं that overall quality of life probably Maharashtrian people का कम होगा? नहीं, हम लोग नहीं बता सकते। पूछो क्यों? क्योंकि देखो इसके भी अगर हम माइक्रो एनालिसिस कीजिएगा ना तो आपको पता चलेगा दैट यहाँ के फार्मर्स काफी ज्यादा सुसाइड कर रहे हैं, राइट। तो फार्मर्स सुसाइड कर रहे हैं इसका मतलब यह नहीं है दैट ओवरऑल मतलब जो अर्बन रीजन में भी लोग कर रहे हैं, बट अगेन बहुत हद तक जो है ना ये सब हो भी रहा है एक्चुअली महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में देखो अगर हम लोग ऐसा तो नहीं डिस्क्रिमिनेट तो नहीं कर सकते ना दैट हाँ भैया फार्मर्स अलग हो गए, यू नो अर्बन पीपल अलग हो गए। इन जनरल हम लोग बात करते हैं तो इन जनरल अगर बात करें तो महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा बेसिकली सुसाइडल रेट्स कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलते हैं। वहीं पर अगर ये वाला चीज़ अगर हम लोग, इसलिए मैंने डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि इसको मैंने आपको विजुअलाइज करवाना है। देखो सुसाइडल डेथ बाई रीजन, ना सबसे पहला रीजन देखो फैमिली प्रॉब्लम्स। मतलब यहाँ पे मैंने बोला ना quality of life शायद लोगों का अच्छा नहीं होगा, फैमिली में काफ़ी ज़्यादा टेंशन होता होगा, ठीक है। इलनेस, क्योंकि हेल्थ फैसिलिटीज शायद सरकार अच्छे से प्रोवाइड नहीं कर पा, पर, करवा पा रही होगी, तभी ना ये सब चीज़ें हो रहा है। और सबसे ज़्यादा तो सुसाइड देख लो फैमिली प्रॉब्लम्स के लिए होता है। और फैमिली प्रॉब्लम्स भी किस लिए होता है पता है, मतलब यही घरेलू झगड़ा वगैरह जो होता है ना कभी कभी। और इसीलिए ना बोला जाता है दैट कभी भी अगर किसी का शादी होना चाहिए ना, मैं इन जनरल चलो एक अच्छा सा बात कर लेते हैं, कभी फ्यूचर में अगर शादी हो गई है तो कोई बात नहीं, आप तो फंस चुके हो आप, बट अगर नहीं हुई है फ्यूचर में अगर कभी भी शादी करना है ना, पहले make sure that give time, like जिनके साथ भी आपकी शादी होने वाले, जिन्हीं जिन भी मोहतरमा के साथ या फिर जिन भी पुरुष के साथ आप शादी करने वाले हो, मेक श्योर दैट आपस में टाइम लो, ठीक है, कुछ टाइम लो, जानने की कोशिश करो, राइट। जिससे क्या होता है ना दैट फ्यूचर में जो ये प्रॉब्लम्स है ना, क्योंकि अभी सोचो अगर अभी आपका सोच है और उनका जो सोच है आपके पार्टनर का, अगर सोच काफ़ी ज़्यादा मिसमैच कर रहा है तो लेकिन रिश्ता को आगे बढ़ाना मुश्किल हो जाता है, राइट। बट वहीं पर अगर आप दोनों खुश हो, एकदम मस्ती से हो, तब तो कोई बात नहीं, तब तो आराम से चलेगा, ठीक है। अब देखो थोड़ी छोटी मोटी नोक झोंक तो नो डाउट होती है, वो तो आपके घर में भी होता है, मम्मी पापा के साथ भी होता है, राइट, तो वो सब अलग बात है। बट अगेन लार्जर एंगल में जैसे आप बोल रहे हैं दैट नहीं भैया वुमेन एम्पावरमेंट होना चाहिए, है ना, और आपके पति बोल रहे हैं नहीं भैया वुमेन को तो घर में ही बैठना चाहिए, तो ये कहीं ना कहीं एक एकदम बहुत दूर हो जा रहा है। क्योंकि आप, आप अगर बोलिएगा वुमेन एम्पावरमेंट होना चाहिए, मतलब you want that if you are a girl then you will want that, और if you are a you know good guy then you want that your husband, Wife should work, right, but at the same time अगर आप बो, वही बोल रहे हैं दैट नहीं भाई घर में होना चाहिए, है ना, तो आ-, आपको लगेगा अरे यार मैंने कहाँ पे आगे फंस गई <laughs> है ना, मेरे को तो घर में काम करवा रहा है, है ना, और मेरे पास इतना टैलेंट है, इतना ज़्यादा मैं यू नो, अ, अपने यूनिवर्सिटी कॉलेज स्कूल में टॉप किया हूँ, तो मेरा टैलेंट तो बढ़वा जा रहा है, ठीक है। तो ये सब भी चीज़ें होती हैं जो कि हमें समझना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो ये सब चीज़ें अगेन ये सब बहुत सब चीज़ें हैं, देखो अनएम्प्लॉयमेंट के लिए भी बहुत सारे, अ, सुसाइड्स होते हैं, ठीक है, तो ये सब तो चीज़ें हैं। बट एनीवेज प्रोफेशनल, कौन कौन प्रोफेशनल सबसे ज़्यादा सुसाइड करता है, तो वो अगर देखोगे तो डेली वेज अर्नर है ना, मैंने बताया था ना आपको, देखो स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था ना दैट social wellbeing पैरामीटर्स अगर देख लोगे डेली वेज अर्नर का as compare to the person जो क्या यू नो एक मंथली वेज अर्नर है उससे, लेकिन डेली वेज अर्नर का खराब होता है, राइट। तो प्रोफेशनल वाइज लेकिन ये लोग वैसे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा टेंशन में रहते हैं and they are the one who suicides the most, right. उसके बाद हाउस वाइफ्स, देख रहे हो कितना ज़्यादा प्रताड़ना मतलब उन लोग को स-, अ, यू नो सहना पड़ता है, सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन्स, अनएम्प्लॉयड पर्सन्स, तो ये सब भी कुछ कुछ पैरामीटर्स है। अगेन सब कुछ डिस्कशन नहीं करना है, एक दो पहला एक दो तो याद रखना खत्म, और ज़्यादा उतना याद नहीं रखना भाई मेरे, ठीक है। अब यही नहीं, ये सब तो खैर सोशल एंगल में देख लो, अगर इन्वायरमेंटल एंगल में देखें तो देखो, इन्वायरमेंटल एंगल में देखो ये एक, अ, growth rate of green house gas emissions अगर देखोगे तो यहाँ पर देखो मैं सोशल स्ट्रक्चर को दोषी मान रहा हूँ। सोशल स्ट्रक्चर मतलब वही चीज़ दिखाया भी गया है दैट पुअर पर्सन्स जो एमिशन करते हैं ग्रीन हाउस गैस एमिशन, उसका रेट देखो, मिडिल क्लास जो एमिशन करते हैं उसका रेट देखो, और जो टॉप जो रिचेस्ट पर्सन लोग एमिशन करते हैं उनका रेट देखो, आप देख रहे हो, है ना। ये भी तो अगेन ये क्या हमें दर्शाता है, ये तो अगेन अलग-अलग फैक्टर भी आपको दर्शाया जा सकता है, बट अगर आप देखें तो जो मैक्सिमम जो रिच पर्सन होता है ना उनको लेकिन इन्वायरमेंट इम्पैक्ट ज़्यादा भी नहीं होता है। आप सोचिए ना, सबके घर में तो एसी लगा हुआ रहेगा, कूलर लगा हुआ रहेगा, है ना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, तो ग-, ठंडियों के समय हीटर तो, बट ये जो पॉल्यूट कर रहे हैं, ये जो, अ, यू नो इन्वायरमेंट में जो कार्बन को ऐड कर रहे हैं, उसके कारण नुकसान किसको हो रहा है, ये गरीब जनता को, जो क्या एसी एफर्ट नहीं कर सकती है, जो क्या कूलर एफर्ट नहीं कर सकती है, जो क्या हीटर एफर्ट नहीं कर सकती है, समझ लो बात। तो यहाँ पर भी कहीं ना कहीं हमें अभी भी सोसाइटी में देखने को मिल रहा है दैट कहीं ना कहीं एक सोसाइटल डिवाइड तो अभी भी एग्जिस्ट कर रही है। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं सरकार को कंसर्न करने की ज़रूरत है आने वाले समय में, जिससे यू नो चीज़ें को अच्छा किया जा सके। तो anyways this was all about the discussion of social wellbeing and quality of life. और इसी के जैसे दोस्तों और भी लेक्चर्स अवेल करने के लिए आप, जैसे कि मैंने बोला, हिंदी और इंग्लिश में, इंग्लिश और इंग्लिश में आप क्वालिटी लेक्चर्स अवेल करवा सकते हो। Smart Rankers App में जाइए, पूरा डिटेल्स में कोर्सेज वहाँ पर डिस्क्रिप्शन दिया हुआ, right. So this was all about the discussion that we had for this very class. मिलता है नेक्स्ट क्लास में, till then bye bye, take care, thank you for listening to the whole video, thank you very much guys.